अस्ट्रेलिया में लगातार दूसरे दिन भारतिय खिलाडियों पर नसले टिपणी इस वक्त की बड़ी खबर सिड्नी टेस्ट में मौमत सिराज पर दर्शकों ने किया वद्र टिपणी बाउंडरी पर फील्डिंग करते हुए सिराज को गालिया दी गई यह इस वक्त की बड़ी खबर में आपको बता रहा हूँ यहाँ पर सिराज से अबदरता करने वालों को मैदान से निकाला गया है विराट कोली ने की दोशियों पर सक्त कारवाई की मांग ट्वीट करके लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर में आपको बता रहा हूँ लेकिन ये एक cricket जिसको जेंटलमेंस गेम कहा जाता उसके लिए शर्मसार करने वाली घटना है सीधे यहाँ पर मैं देके चलूँगा शिवेंदर मेरे सायोगी मेरे साथ जोड़ चुक है शिवेंदर पूरी घटना के बाद अभी इस वक्त शिवेंदर सबसे पहले पूरा इस ख़वर पर अपडेट बताएं क्या क्या आ रहा है बिल्कुल लिशान सबसे पहली बात तो यही जैसा आपने कहा कि cricket को शर्मसार करने वाली घटना है अपडेट यही है कि ICC ने एक जाच बिठा दी है उसके अलावा cricket Australia ने New South Wales की पुलिस के साथ मिलकर एक जाच शुरू की है और सबसे जादा जो मांग आ रहे है क्रिकेट के तमाम खिलाडियों की तरफ से और विराट कोहली जिनका आपने जिक्र किया कि सिर्फ स्टेडियम से उन दर्शकों को उन उतपाती दर्शकों को बाहर कर देना इसका इलाज नहीं है कोई सक्त कदम उठाने होंगे कोई कारूनी कारवाई करनी होगी अगर इस खेल की छवी जो जेंटलमेंस गेम आपने भी कहा उसको बरकरार रखना है तो तो यह अभी तक का अपडेट है दो अलग अलग जाच चल रही है इस मामले में अब जिससे जो नतीजा निकलेगा उ आई है बिग वॉल पर उसके बाद जितात मेरे साथ है उनके साथ आस्ट्रेलिया से जुड़े हुए हैं उनसे हम बातचीत करेंगे यहां पर देखें जो हमारे पास इन्फरमिशन आईए ज़रा प्रे करें भारती क्रिकेटरों को गाली दी गई अबहत्र टिपणी की गई रेसिजम अगर कहा जाये तो गलत नहीं होगा सिडनी टेस्ट में लगा था और दूसे दिन भारती खिलाने उपर को दी गई गाली अबत्र टिपणिया की गई मौमद सिराज के उपर बूमरा के उपर लेकिन मामले ने तूल पकड़ा तो क्रिकेट आस्ट्रेलिया ने माफ लुकी हुई थी सिराज और भूमला पर नसली टिपणि को लेकर बीसी सैने दर्ज कराई है आई सी सी में शिकायत भारती क्रिकेटर पर नसली टिपणी की शिकायत पर सीय ने क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया ने जाच के आदेश दे दिये मैं चाऊंगा जो स्टिल्ज है हमारे प प्श्वार्ट